बुद्धिमान दादी की। एक मेमना था, वह अपनी दादी माँ से मिलने जा रहा था। जंगल के रास्ते में उसे एक भेड़िया मिला। भेड़िया बोला, मैं तुम्हें खाने जा रहा हूँ। तो मेमना बोला, कृपया मुझे जाने दो, मैं अपनी दादी माँ से मिलने जा रहा हूँ। जब मैं वापस आऊँ तो मुझे खा लेना। तो भेड़िया बोलता है, अच्छा तुम जा सकते हो। जब वह लौटने लगा तो उसने दादी माँ को भेड़िए के बारे में बताया। तो दादी माँ ने उसे एक उपाय सुझाया। उसने कहा, चलो अपने आप को इस ढोलक में छिपा लो। तो उस छोटे से मेमने ने ऐसा ही किया। उस ढोलक के अंदर वो बैठ गया। दादी माँ ने ढोलक को सड़क पर लुढ़का दिया। ढोलक नीचे की ओर लुढ़कने लगी। अच्छा बताओ, अभी हमने ऊपर पढ़ा ढोलक का शेप कैसा होता है?
सर्कल।
ढोलक की आकृति कैसी होती है? सिलेंडर टाइप की, ठीक है?
गोल।
कैसी होती है? सिलेंडर टाइप की, लुढ़कने वाली। ओके। मेमने ने तो भेड़िए को अपना इंतजार करते हुए पाया। तो क्या तुमने किसी मेमने को इस तरफ जाते हुए देखा? ढोलक बोलती है, ढोलक से पूछता है भेड़िया, क्या तुमने किसी मेमने को इस तरफ आते हुए देखा? तो ढोलक में से आवाज़ आती है, नहीं। भेड़िए को शक हो गया, वह ढोलक के पीछे पीछे दौड़ने लगा। इससे पहले कि भेड़िया उसे पकड़ पाता, मेमना अपने घर पहुंच गया और उसने अपनी दादी माँ को धन्यवाद दिया।